आप देख रहे हैं BHBC News.
सुप्रीम कोर्ट में समलैंगिक विवाह मामले पर सुनवाई टल गई है। जी हाँ, नमस्कार, स्वागत है। मेरा नाम है विपिन बेबाक। अब इस मसले पर सुप्रीम कोर्ट में पुनर्विचार याचिका दायर की गई थी। पाँच जजों में से एक जज जस्टिस संजीव खन्ना ने खुद को सुनवाई से अलग कर लिया है। उन्होंने व्यक्तिगत कारणों से ऐसा किया है। दरअसल पुरुष समलैंगिक अधिकार कार्यकर्ताओं को झटका देते हुए सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पाँच जजों की संविधान पीठ ने पिछले साल 17 अक्टूबर को समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता देने से इनकार कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट में जजों के चैम्बर में आज पुनर्विचार याचिका पर सुनवाई होनी थी। इस याचिका में सुप्रीम कोर्ट के अक्टूबर 2023 में दिए गए फैसले पर पुनर्विचार की मांग की गई थी। आपको बता दें, सुप्रीम कोर्ट ने अक्टूबर 2023 में समलैंगिक विवाह को वैध मानने से इनकार कर दिया था। वहीं अब मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने फिर से बेंच का गठन करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता देने से इनकार किए जाने संबंधी उनके पिछले साल के फैसले की समीक्षा के लिए दायर याचिकाओं पर खुली अदालत में सुनवाई करने की अनुमति देने से मंगलवार को इनकार कर दिया था। पुरुष समलैंगिक अधिकार कार्यकर्ताओं को झटका देते हुए सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पाँच जजों की संविधान पीठ ने पिछले साल 17 अक्टूबर को समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता देने से इनकार कर दिया था। पीठ ने कहा था कि कानून मान्यता प्राप्त विवाह के अलावा अन्य को कोई भी मंजूरी नहीं है। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिक लोगों के अधिकारों की जोरदार पैरोकारी की थी ताकि अन्य लोगों को उपलब्ध वस्तुओं और सेवाओं को पाने में उन्हें भेदभाव का सामना न करना पड़े। इस दौरान कोर्ट ने उत्पीड़न एवं हिंसा का सामना करने वाले ट्रांसजेंडर समुदाय के लोगों को आश्रय देने के लिए सभी जिलों में गरिमा गृह और संकट की घड़ी में इस्तेमाल करने के लिए समर्पित हॉटलाइन नंबर की व्यवस्था करने को कहा था, जहां आज CJI Chandrachud, justice Sanjiv Khanna, justice Hima Kohli और जस्टिस बी वी नागरत्ना और जस्टिस पी एस नरसिम्हा फैसले की समीक्षा को अनुरोध करने वाली याचिकाओं पर 10 जुलाई को अपने कक्ष में विचार करने वाले हैं, जहां मंगलवार 9 जुलाई को सीनियर एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी और एन के कौल के मामलों का जिक्र किया। इसमें उन्होंने सीजेआई से खुली अदालत में पुनर्विचार याचिका को सुनवाई करने का आग्रह किया था। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। नमस्कार।
रोज की ताज़ा खबरें सुनने के लिए सब्सक्राइब करें BHBC News channel. साथ ही रोज के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाएँ बेल आइकन। साथ ही हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कमेंट करके बताएँ और वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।